अगामी दिनों में आने वाले हर्याणा विधान सबज चुनावों से पहले सियासी गठ जोड की शुरुवात हो चुकी है पिछले दस सालों से काबिज भाज़ापा को इस बार कई चुनोतियों का सामना करना पड़ेगा दरसल हर्याणा में चाहे किसानों का मुद्दा हो या पहलवानों के साथ ही महंगाई और बेरोजगारी जैसे मुद्दों पर तो विपक्ष सरकार को घेरने की पूरी तैयारी में है वही दुश्याण चोटाला की जेजेम पार्टी और भीम आर्मी चीफ चंदर शेकर आजाद की आजाद समाज पार्टी के गट जोड से भी हर्याणा में अच्छा खासा परभाव हो सकता है आज हर्याणा विधानसभा चुनाओ पर करेंगे समिक्षा दरसल हर्याणा की अबादी में 21% दलित अबादी रहती है जिसके चलते अब ASP की एंट्री से नए सीरे से इसमें सेंध मारी शुरू हो चुकी है दरसल दुश्याण चोटाला और चंदर शेकर दोनों ही युवानेता है और चंदर शेकर को दलित अंदोलन के वर्तमान के रूप में देखा जा रहा है हलांकि यहां से बसपा पार्टी भी 1998 में से चुनाव लड़ती आई है लेकिन वह कभी परमूख पार्टी नहीं बन पाई इसलिए बसपा सुप्रीमो मायवती को दलित अंदोलन का अतीत भी माना जाने लगा है अब हर्याण में जेजेम और एसपी के इस नए सियासी गट जोड को जाट दलितों का गट जोड माना जा रहा है अगर यह गट बंदन काम्याब रहता है तो दुशंच चोटाला की सियासत चमक सकती है दोस्ती नहीं जरूर हो विचारों की दोस्ती बहुत पुरानी है और मानेवरक आशीराम जी और चोडरी देविलाल जी का जो रिष्टा रहा उसने 1989 का जो तुनाब था बहुत बड़ा बदलाव लाने के काम किया किसान कमेरे को साथ लाए और उस समें मानेवर काशी राम जी ने एक बात कही ती चोदरी देविलाल जी ने जब देश का नेत्रतव किया उप्रधान मंतरी बने वीपी सिंधी की सर्कार जाए उस समें डॉक्टर अमबेटकर को भारत रतन तो 1990 में दिलाया है उसके साथ साथ के अंदर भी डॉक्टर अमबेटकर का स्टाइचु लगता है दोनों ने मिलकर 1996 का चुनाव लड़ा चार लोग सब्सक्राइब मुझे लगता है आज तंजर सेखर और हम मिलकर ते लेंगे तो दो फाइदे है एक तो किसान कमेरे की लड़ाई तो मुझे लगता है आज सब और दूसरा कि हम मिलकर अगले 40 45-50 साथ जो दिशा इस देश की प्रज़ती में उसमें इस्सिदार की रही है और दोनों दलों ने इसी विचार के साथ गठवनने कि है कि हम अपनी ताकत को जंता की ताकत को मिलकर हर्याना की प्रज़ती की इस्सिदार भीम आर्मी भले ही प बढ़ते परभाव से इंकार भी नहीं किया जा सकता भीम आर्मी चीफ चंद्र शेकर आजाद उत्तर परदेश की नगीना लोकसवासीड से जीत कर सांसत बने है चंद्र शेकर आजाद दलित समुदाय के बीच तेजी से लोक पिरियह होते जा रहे हैं उनका क्रेज पश्च में उत्तर परदेश से लेकर हर्याना पंजाब और बिहार तक है ऐसे में बहुजन राजनीती के नए चेहरे के रूप में उभर कर आ रहे हैं चंद्र शेकर आजाद देखिए पिछले साथ आठ साल से हर्याना में भीमारे में की लोग काम करने हैं लोकसवा चुनाओं में ह हमारी परटी ने वहां लंबे समय तयारी की है और अच्छे मजबूत काम करने वाले जिनकी खुद की पहचान है छेत्र में जिन लोगों ने काम किया है ऐसे अच्छे परतियासी है और भीमार में आजास समाज परटी का संगर्स हमारे साथ है वहां की स्टेट की टीम ने मजबूती से जिला विधान सबाब बूस सेक्टर का संगर्स मनाया उसके जरीए हम लोग चुनाओं लड़ाएंगे और मेरा विश्वास है कि आजास समाज परटी और जो अलाइंस जेज़ेपी के साथ हमारा हुआ मिलके जो है एक मजबूत विकल्प जो है हर्याणा में बनेगा ऐसा मेरा विश्वास है वहीं दुश्यंद चोटाला जाट नेता है हर्याणा में जाट आबादी करीब 25 परतिशत है वहीं दली समाज के आबादी करीब 21 परतिशत बताई जाती है जिसमें करीब 15 सीटे दलीतों के लिए आरख्षित भी है दलीत वोटरों को रिजहाने के लिए दुश्यंद चोटाला का कहना है कि जब चोधरी काशिराम ने दिल्ली में विरोध परदशन किया था तब चोधरी देविलाल सबसे पहले आये और उनका समर्थन किया था उस समय काशिराम ने मांग की थी कि बी आर अमबेडगर को भारत रत्न से सम्मानित किया जाए जब देविलाल उपरदान मंत्री बने तो बी आर अमबेडगर को ना केवल भारत रत्न से सम्मानित किया गया बलकि संसद में उनकी परतिमा भी लगाई गई थी दुश्यंद चोटाला की पार्टी ने 2019 में 10 सीटें जीती थी और भाजापा के साथ गट जोड़ कर 3 शंकु सरकार बनाई बाद में उन्होंने भाजापा से नाता तोड़ लिया अब एक बाद फिर दुश्यंद ने चंदर शेकर के साथ गट जोड़ कर सियासी पारतों बढ़ा ही दिया है दुश्यंद चोटाला ने अभे चोटाला की इंडियन नेशनल लोगदल INLD से बागी होकर जन नायक जनता पार्टी बनाई थी अब ऐसा माना जा रहा है कि INLD और बहुजन समाज पार्टी में फिर गट बंदन होगा इसके जवाब में दुश्यंद ने अजाज समाज पार्टी से गट बंदन कर लिया है हर्याणा में बीजेपी सरकार से किसान नराज है, पहलवान नराज है सरकार के परती बिरोजगारी को लेकर भी गुसा है दुश्यंद चोटाला और चंदरशेकर आजाग दोनों नए चेहरे हैं इसलिए दोनों युवाओं में वह खासी लोगपिरिया तब ही बटोर रहे हैं देखने वाली बात यह है कि हर्याणा की जनता इस नए गट जोड को अपना समर्थन देती है या नहीं इस खबर में इतना ही दीजे इजाज़त नमस्कार चैनल को भी सब्सक्राइब करना न भूलिएगा धन्यवाद